सिर्फ एक दिन के लिए सीएम बन के देखो, ये डायलॉग तो आपने सुना ही होगा। ये डायलॉग है नायक द रियल हीरो का। और आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं फिल्म से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें, फिल्म का box office collection और IMDb रेटिंग। तो वीडियो को एंड जरूर देखें। पहले जानते हैं फिल्म से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें। दोस्तों फैक्ट नंबर वन, anilkapoor से पहले ये फिल्म शाहरुख खान और आमिर खान को ऑफर हुई थी, लेकिन दोनों ने फिल्म में काम करने से मना कर दिया था। फैक्ट नंबर टू, ये फिल्म 1999 में आई तमिल फिल्म की हिंदी रीमेक है और दोनों ही फिल्मों को शंकर ने डायरेक्ट किया था। फैक्ट नंबर थ्री, ये बॉलीवुड की पहली ऐसी फिल्म थी जिसके फाइट सीक्वेंस साउथ से मिलते जुलते थे। फैक्ट नंबर फोर, ये शंकर की पहली फिल्म थी जो कि उन्होंने डायरेक्ट की थी हिंदी लैंग्वेज में, यानी ये उनकी हिंदी डेब्यू फिल्म थी। फैक्ट नंबर फाइव, इस फिल्म को दो हफ्ते डिले करके रिलीज किया गया था ड्यू टू सम टेक्निकल, और यही रीजन था कि फिल्म की हाइप थोड़ी कम हो गई थी। फैक्ट नंबर सिक्स, इस फिल्म के लिए काफ़ी बड़ा टीवी स्टूडियो का सेट बनाया गया था और उस टीवी स्टूडियो के सेट में तकरीबन 700 टीवी रखे गए थे ताकि वो असली न्यूज़ स्टूडियो लगे। Fact number seven, original film में रानी मुखर्जी का जो रोल था वो प्ले किया था मनीषा कोइराला ने, और शंकर भी यही चाहते थे कि हिंदी फिल्म में भी मनीषा को लिया जाए, लेकिन मनीषा ने इस फिल्म में काम करने से मना कर दिया था। दोस्तों ये था unknown facts. अब बात करते हैं फिल्म के box office collection के बारे में। तो फिल्म की स्टार कास्ट में थे anilkapoor, रानी मुखर्जी, पूजा बत्रा, अमरीश पुरी और परेश रावल। फिल्म की स्टोरी लिखी थी, फिल्म को डायरेक्ट किया था एस शंकर ने और फिल्म को रिलीज किया गया था बॉक्स ऑफिस पर सात सितंबर दो हज़ार एक को। बात करते हैं फिल्म के box office collection के बारे में। तो फिल्म ने अपने डे वन पे कमाई की थी पचासी लाख रुपए की। फिल्म का first week box office collection था 4.81 करोड़ रुपए। इसके साथ ही फिल्म ने कमाई की थी इंडिया में नेट दस करोड़ पचहत्तर लाख रुपए और फिल्म का worldwide collection था साढ़े बीस करोड़ रुपए। इस फिल्म का बजट था इक्कीस करोड़ रुपए और फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप की verdict मिली थी। दोस्तों ये फिल्म सन दो हज़ार एक की पंद्रहवें नंबर की हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म थी और इस फिल्म की imdb रेटिंग आज के डेट में 7.8 है आउट ऑफ 10। तो क्या आपने फिल्म देखी है और कैसी लगी comment में जरूर बताएं। मिलते हैं किसी और फिल्म के box office collection या फिर किसी लेटेस्ट जानकारी में। जब तक के लिए बने रहिए, देखते रहिए the boxofficecollection show with Ajay Yadav. Thanks for watching.